नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भत प्रस्तती जोतिश दिशा सत्य की राह जोतिश एक ऐसा कारिक्रम है जहां पर आप अपने जीवन के कुछ हंचुहे पहलों को भी छू लेते हैं जोतिश के भविश्य कथन की विधि के द्वारा तो पूरी जानकारी हम आपको बताएंगे आश्विन के किस पक्ष में अभी हम चल रहे हैं पन्चांग बताएंगे राहुकाल गोलेकाल बताएंगे हर राशियों का आज का दिन कैसा बीटेगा इसकी जानकारी भी हम आपको देंगे आईए आगे बढ़ते हैं और सुर्वात करते हैं आज के जोतिश दुशा की पंचांग बताएं इससे पहले हम आपको बता दें कि आप हमसे तीन और चार अक्टूबर को मुंबई में मुलाकात कर सकते हैं मुंबई में मिलने के लिए जो नंबर आपके सामने फ्लेश हो रहे हैं उन पर आपको बस कॉल और वार्टसप जो चाहें आप करके मुंबई में मिलने का समय सुनिशित करने पंचांग आश्विन महा शुकलपक्च सश्ठी तिति चंद्रमा आज विष्टी ग्रासी में नक्षत अनुराधा रहेगा योग रहेगा आज का प्रीती तदनुसार दिनांग 22 सितंबर दिन मंगलवार मंगलवार गुराहुकाल दोपहर तीन से चार बच कर तीस मिन तक जिसमें आपको नए और शुबकाम नहीं किये करने चाहिए गुलिकाल का समय रहेगा दोपहर बारे से डिड़ बजे तक जो चाहें करें आप प्रतेक कार्यापके बंते चले जाते हैं सुरवात आज की भविश शुफल की मेश राशी वालों के लिए आज करो मरों की स्थिती रहेगी पढ़ाई में बिलकुल मन नहीं लेगा लेकिन बैपार अच्छा कर सकते हैं बिजनोस में आ रहे ही बाधाय दूर हो जाएंगी प्राइविट सेक्टर वालों के लिए आज नौकरी में बाधायों का पार पाने का रास्ता निकलेगा नहीं नौकरी की संभावना बंती है कोई दोस्त आपका बहुत करीब से मददगार सावित होगा मित्रों का सानिद रहेगा दामपत्य जीवन के बारे में बताएंगे गौर्मन्ट सेक्टर में आज कुछ बाधाय आ रही है सरकारी च्छेत्र वालों के लिए सब कुछ बहुत अनकूल नहीं है गौर्मन्ट सेक्टर में कुछ बड़े तनाओ की स्थती आ रही है गौर्मन्ट सेक्टर को लेकर की मुश्किलों का दोर भी सुरू हो सकता दामपत्य जीवन आपका अच्छा रहेगा संतान का सुक मिलेगा आज पत्पत्नी के बीच तनाओ खत्मों का स्वास्थ के मामले में देखा जाए तो आज का दिन थोड़ा सा टफ जा रहा है आँख उल्टी जुखाम ओमेट उगर है ये जुखाम बुखार सब कई तरह की दिक्कते आज महसूस करेंगा प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए खास तोर पर लव लाइफ को लेकर के सचेत रहने की आवशकता है मेश वालों की लव लाइफ में आज कही तरह की बिसंगतियां आएंगी कही तरह की दिक्कते आ सकती है उपाय क्या करना चाहिए लव लाइफ स्वास्त आदि सब अच्छा हो जाए मेश राशी वालों के लिए 22 तारिक को तो आज एक रुपे का सिक्का तीन बार अपने सल से वारना है और किसी पौधे के नीचे रख देना है क्या नहीं करना मेश वालों को आज गुस्से में कोई निर्ड़े नहीं लेना है बहुत अच्छा समय है पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे आप चंद्रमा की आपकी राशी पर उच्छी की दिष्टी है आज का दिन तो आपके लिए इतिहासी करें ब्यापार बहुत अच्छा चलेगा बिजनस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी प्राइवेट सिक्टर वालों के लिए प्रतिकुलता रहेगी आज नोगरी में आज आ सकती है आज दामपत्य जीवन के बारे में बताएंगे आज का दिन लव लाइफ के मामले में कुछ इस्थती को विसंगत के साथ आगे लेके जाएगा शादी की चर्चा आज टाल दीजेगा आज दूरी बनाएं तो बहतर रहेगा बिशबराशी वालों के लिए उपाय क्या करना चाहिए मां गायत्री का ध्यान करके 24 बार गायत्री मंद्र का जाप कर लेजेगा क्या नहीं करना है आज किसी को धन उधार नहीं देना है स्वास्त के मामले में पेट और लूज मोशन के शिकायत रहेगी नीला रंग शुब है पच्पन प्रिस्थ का भाग या आपके साथ है कुछ परिस्तियां आपके हाथों से बाहर जा रही है बहुत अच्छी इस्तिती नहीं है मांसिक तनाव बढ़ सकता है सोच समझ कर निरले लेना होगा अचानक से कुछ इस्तियां आपके हाथ से बाहर जा रही है आज स्वास्त के मामले में कुछ गरबर होने के कारण भी पढ़ाई नहीं हो पाएगी लेकिन ब्यापार बहुत अच्छा चलेगा बिजनस में आ रही हर एक बाधा दूर हो जाएगी ब्यापारी दिश्टिकोंट से सब कुछ बहुत सकरात्मक रहने वाला है प्राइविट सेक्टर के लिए नहीं नोगरी की समावनाई मनती हैं बॉस के साथ तालमेल अच्छा बैठेगा सरकारी छेतर वालों के लिए मुश्किलें आएंगी धन का खर्च बढ़ रहा है दामपत्य जीवन सकरात्मक रहेगा दामपत्य जीवन में कहीं किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी लव लाइफ के मामले में देखा जाए तो थोड़ा सा तनाव बढ़ सकता है दोपहर के बाद मेल जोल कम करिएगा स्वास्त के मामले में आज दातों की समस्या और ज्वाइन्स में पेन आदिकी शिकायत होगी कमर से भी परेशान रहेंगे आज उपाय क्या करना चाहिए आपको काले तिल गव माता को कहीं देना शुब होगा क्या नहीं करना है आज जल्दी बाजी किसी काम में मत करिएगा सुबरंग घरा भाग्य प्रिस्ट फिफ्टी नाइन करकराशी दिन बहुत अच्छा है स्वास्त में बहुत सुधार होगा आज पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे ब्यापार में सुधार होने की चांसें से रुके धन की प्राप्ति होगी प्राइवेट सिक्टर के लिए कुछ मुश्किलें आ सकती है प्राइवेट सिक्टर कुछ बहुत अच्छा आपके लिए नहीं सरकारी छेतर के लिए क्या पूछना है सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा दामपत्य जीवन आपका अद्भुत रहेगा पत्पत्नी के साथ रिष्टे में मदोता रहेगी लव लाइफ के लिए इस्तिती टफ जा रही है लव लाइफ की इस्तिती बहुत अच्छी नहीं है सुच समझ कर निड़े लेना होगा स्वास्त के मामले में सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा स्वास्त में आज सब सुधार होगा मांसुक शांती मिलेगी आज करक रासी वालों के लिए प्रियोग क्या करना चाहिए गुलाब जल अपने दाइनी हथेली पर रख करके अपने ऊपर छिड़काओ कर लीजेगा क्या नहीं करना है आज किसी दूसरे के काम में हस्तक छेप नहीं करना है शुबरंग आपके लिए ग्रे भागिपरसत बासट सिंग राशी थोड़ा सा तनाव बढ़ रहा है कुछ परिष्थतियां आपके हाथों से जा रही है आप पर कुछ बोज पढ़ सकता है स्वास्त के मामले में दिक्कत आने के कारण पढ़ाई नहीं कर पाएंगे ब्यापार आपका बहुत अच्छा चलेगा बिजनस में किसी तरह के दिक्कत नहीं आएगी ब्यापार एक नुकसान से बाहर निकलेंगे प्राइवेट सेक्टर के लिए मुश्किलें आ सकते हैं आज आज प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए रिस्क लेना भारी पढ़ेगा किसी के बहुकावे में मत आईएगा सरकारी छेत्र वालों के लिए कारेका भार बढ़ सकता है पुलिस विभाग के लोगों को थोड़ा साधान रहना चाहिए रंगे हाथ पकड़े जा सकते हैं दामबत्य जीवन में सुधार होगा आज आपके हाथ से निकल जाए लव लाइफ में बेहतरीन इस्तती रहेगे लव लाइफ की इस्तती को आज आप इंजॉय करेंगे समझेंगे एक दूसरे को स्वास्त के मामले में सब कुछ बहुत अच्छा रहेगा हर्ट की प्रॉब्लम दोर होगी शुगर कंट्रोल रहेगा रिपोर्ट्स नॉर्मल आएंगी उपाय क्या करना चहीं आज आज एक छोटा सा इट का टुकड़ा जो इट ब्रिक उसका छोटा सा टुकड़ा पीछे की तरफ फिंग दीजेगा छोटा सा प्रियोग है कर लिजेगा क्या नहीं करना है आज सिंग राशी वालों को दूसरे के उपर भरोसा नहीं करना है शुबरंग गुलावी भागी प्रिस्टी फाइव कंट्राशी थोड़ा सा बिरोध बढ़ सकता है सोच समझ कर फैसला ले पढ़ाई नहीं हो पाएगी ब्यापार अच्छा चलेगा बिजनस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी ब्यापार इक नुकसान से बाहर आएगी प्राइवट सेक्टर के लिए अनकोलता रहेगी प्राइवट सेक्टर में कुछ बहुत बड़ा आप करने जा रहे है सरकारी छेतर की स्थिती में थोड़ा सा दोश पैदा होगा गवर्मेंट सेक्टर वालों को सोच समझ कर निड़ले रहे होगा दामपत जीवन आपका बहुत अच्छा है दामपत जीवन में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी दामपत जीवन में संतान का लाब बलकी मिल रहा है स्वास्त के मामले में देखा जाए तो आज दान्तों की तकलीफ और थोड़ा सा डाइजेशन प्रॉब्लम हो सकता है करने राशी वालों को प्रियूग क्या करना है ब्यापारिक दिश्टिकोंट से कुछ नुकसान हो सकता है बिजनस में आज तनाव बढ़ सकता है ब्यापारिक दिश्टिकोंट से सोच समझकर निर्ड़ा लेना होगा दामपत जीवन आपका बहुत अच्छा है बताएंगे हम प्राइवेट सेक्टर के लिए नौकरी में प्रोमोशन के चांस है आज सरकारी छेतर में पैसा कहीं भसेगा बॉस के साथ विबाद होगा दामपत जीवन में सकरात्म कूर्जा भर्मपूर रहेगा आज कुछ बड़ी समस्या का हल आप दोनों मिलकर निकाल लेंगे स्वास्त के मामले में बताऊंगा लव लाइफ की स्थिती में कुछ सांस की दिक्कत कुछ पेट की दिक्कत कुछ बैक की दिक्कत हो सकती है प्रियोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशी तुला है ओम दुम्दुरगाये नमह इस मंत्र का जाब करना है क्या नहीं करना है जूठी कसम नहीं खानी है तो पीला रंग शुबच छप्पन प्रत्सत का भाग आपके साथ ब्रश्चिक राशी आज का दिन आपके लिए नकरात्मक है किस मामले में पढ़ाई नहीं हो पाएगी कुछ व्यक्तिकत मसलों की वज़े से ब्यापार अच्छा चलेगा निवेश कर सकते हैं प्राइवेट सेक्टर के लिए प्रतिकूलता रहेगी सरकारी छितर में सब कुछ बहुत सामाने रहेगा गौर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी दामपत्य जीवन में कुछ आपके अपनों के कारण कश्ट बढ़ सकता है लव लाइप में कुछ सुधार होगा लव लाइप में तनाव खत्म होगा स्वास्त के मामले में सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा दामपत्य जीवन में संतान को लेकर के कुछ चिंतित हो सकते हैं उसको चोट चपेट आद की संभावना बनती है ब्रिश्चिक राशी क्या उपाय करना चाही आज थोड़ा सा गुड और आटा दाइने हाथ से किसी पौधे की नीचे चिडियों चीटियों आद के लिए डाल दीजेगा ब्रिश्चिक राशी क्या नहीं करना है किसी अंजान पर भरोसा नहीं करना है भूरा रंग शुभत 63 प्रतिशत का भाग्याब के साथ है धनुराशी मानसिक शान्ती मिलेगी स्विक्षा के छेतर में कुछ विशेश लाव होगा ब्यापारिश दिश्टिकोंड से तुनाव बढ़ सकता है प्राइवेट सेक्टर के लिए अनकूलता रहेगी वाहन का सुक मिलेगा सरकारी छेतर में अचानक से कुछ प्रमोशन का लेटर पाकर के फूले नहीं समाएंगे दामपत्य जीवन में सुधार हो रहा है पत्पत्नी के बीच किसी भी तरह का हस्तक शिप नहीं है लव लाइफ के मामले में कुछ तनाव बढ़ सकता है आज धनुराशी वालों को साधी की चर्चा टाल देनी चाहिए दामपत्य जीवन लव लाइफ और अब स्वास्त आज जॉइंट्स में पेन, माइगरेन की समस्या और बैक की प्रॉब्लम परिशान करने वाली है उपाय क्या करना चाहिए धनुराशी वालों को आज हल्दी घिस करके थोड़ा सा टीका लगा लीजेगा क्या नहीं करना है आज सलाह मत दे दीजेगा गलती से भी करके बताता हूं मैं मकराशी वालों के लिए स्वास्थ को लेकर के थोड़ा सा तनाव बढ़ सकता है प्राइवेट सेक्टर में और ब्यापार में आज घाटा हो सकता है प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए नोकरी में आज आएगी ब्यापार वालों के लिए कोई आप से गलत जगह निवेश करा देगा आज इंटरेस्ट वगरे पर धन मत दीजेगा सरकारी छेत्र की स्थिति बहुत सुधारात्मक है सरकारी छेत्र में सब कुछ बहुत सकरात्मक धंग से चल जाएगा सरकारी छेत्र में किसी तरह की दिकत नहीं है लेकिन दामपत्य जीवन में कुछ उल्ज़ने बढ़ रही है आज अपने अपनों की वज़ए से तनाव बढ़ेगा दामपत्य जीवन को लेकर कि बहुत सजग रहने क्या वशिकता है लव लाइफ सब कुछ बहुत सकरात्मक है लव लाइफ के मामले में थोड़ा सा आपको कश्ट उठाना पड़ेगा आज भरोसा मत कर लीजेगा स्वास्त के मामले माज का दिन आखों की तकलीफ और शुगर की समस्या लेकर क्या है मकराश के लिए 22 सितंबर प्योग क्या करना है उल्टी हथेली पर एक बूद सरसों का तेल लेकर के किसी पौधे की निजे राल देजेगा क्या नहीं करना है आज मकरवालों को जबरदस्ती अपनी बात नहीं मनवानी सरकारी छेतर वालों के लिए उल्जन बढ़ रही है गवर्मन सेक्टर में तनाव आज मिलना ही मिलना है दामपत्य जीवत में सुधार होगा आज पत्य-पत्नी के बीच रिष्टा मधुर होगा पत्य-पत्नी एक दूसरे को समर्पित रहेंगे लव-लाइफ में कुछ उल्जने बढ़ेंगी लव-लाइफ को ले करके आपको सजग रहने क्या वशकता है स्वास्त के मामले में देखा जाए तो कुम्बराशी वालों के लिए आज का दिन गर्दन में समस्या और थोड़ा बहुत कमर में दर्द की शिकायत देगा कुम्बराशी के लिए उपाय क्या करना चाहिए आज आज भगवान सूर्य का ध्यान करके और सूर्य देव को घी से ऐसे छिड़क कर विशेश अर्ग देदेजेगा क्या नहीं करना है आज दूसरों के साथ अपने आपको उल्जाना नहीं है मीन राशी के लिए ब्यापार थोड़ा सा टफ रहेगा बिजनस में मामला फंसकता है सोच समझ कर फैसला लेना होगा ब्यापार रिष्टिकोंड से कुछ नुकसान होगा लव लाइफ के मामले में सब कुछ बहुत अच्छा रहेगा लव लाइफ में किसी तरह की दिकत नहीं आएगी लेकिन प्राइवेट सेक्टर वाले लव लाइफ तो बाद ने बताएंगे अभी फिर से प्राइवेट सेक्टर वालों को आज नौकरी पर बहुत ध्यान देना होगा नहीं तो नौकरी में आज आ सकती है सरकारी छेतर में कुछ उल्जने अचानक से आएगे गौर्रमन्ट सेक्टर में किसी तरह की जाँच में फसाए जा सकते हैं दामपत्य जीवन बहुत अनकूल है बहुत मेल जोल बढ़ेगा एक दूसरे के प्रतिसानित बढ़ेगा सोच बढ़ेगा स्वास्थ के मामले में बताएंगे पहले लव लाइफ यहां पर दोपहर तक सब अच्छा है दोपहर के बाद कुछ चीजें आपके हाथों से निकलेंगी सांत रहिएगा सब संभल जाएगा सांत रहने पर सब संभलेगा स्वास्थ के मामले में देखा जाए तो कुछ तनाव अपने आप आया है और कुछ सोच से आप पैदा कर रहे है उपाय क्या करना चाहिए आज आज भोले नात की शरौन में रहिएगा एक मुद्ध शेहत सिवलिंग पर चड़ा दीजेगा क्या नहीं करना भहिया आज काला रंग नहीं पहना नीला रंग शुबर 56 प्रत्सत का भाग आपके साथ है तो 3 और 4 अक्टूबर आमची मुंबई स्वागत करिएगा हमारा हम आपका करेंगे अगर आप मुंबई में मिल करके कुनली दिखाना चाहते हैं आपके लिए एक अदभुत मौका है तुरंट आप हमारे दिए गए नंबर्स पर कॉल या वाट्स अप करके और मिलने का समय सुनेशित कर लीजेगा बात कर लेते हैं आज के भाग आगशर की मेश के लिए छोटी ई ब्रिशब के लिए मितुन के लिए आगशर करक के लिए का सिंग के लिए फागशर कन्या के लिए या तुला के लिए मागशर विश्चिक के लिए या धनों के लिए नागशर मकर के लिए पा कुम्ब के लिए लागशर मीन के लिए जा सादे चौकूर कागच पर लाल रंग की इंक से लिखना होता है और अपने पास रख लेना होता है बिलक्षन फाइदा मिलेगा दिबितम फाइदा मिलेगा चलते चलते आज की सक्सेस की दो चुटकी नमक किसी पौधे के नीचे रख दीजे उस पौधे को प्रणाम करिएगा और आज के दिन की सफलता का आनन दुठाइएगा बहुत शुक्रिया आपका आभार इस मुहबत के लिए यह मुहबत हमारे साथ यह ही ताज़िए के साथ बनाए रखेगा और हम भी आपके हैं आप हमारे हैं दो जानकारिया और नाव अडेज हम गाजियाबाद में हैं और रहेंगे दो अक्टूबर तक तीन को हम फ्राइट पकड़ेंगे सुबह मुंबई के लिए तीन और चार अक्टूबर आप हमसे मुंबई में मुलाकात कर सकते हैं जो नंबर आपके सामने चल रहे हैं आपको बस उन्हीं नंबर्स पर एक बार कॉल या वाटसप कर लेना होगा बहुत बहुत आभार आप लोगों का इस महबत के लिए इस ताज़गी के लिए फिलहाल अब अनुमद दीजेगा आप लोग खुब खुश रहें प्रशन रहें और देखते रहें जोतिश दिशा सत्तिकी रहा नमस्कार शेरादे